आपका तावून कहां लग रहा है? जो डोनेशन आप आई प्लस टीवी को दे रहे हैं, उसका इस्तेमाल कैसे होता है? और उम्मत को इसका फाइदा कैसे मिल रहा है? और एक इसलामिक टीवी चैनल कैसे चलता है? आईए देखते हैं, Behind the Scenes. जो वीडियो हम आई प्लस टीवी पर देखते हैं, वो कैसे बनती है? Complete Process Planning to Broadcast आई प्लस टीवी ओफिस साकिना का मुंबई में मौझूद है. इसमें 35 लोगों की टीम काम करती है. अलहम्दुलिला, अक्सर लोग एक से ज्यादा जिम्मेदारियों को अन्जाम देते हैं. आफिस में कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं, प्रडक्शन, शूटिंग, एडिटिंग, ग्रैफिक्स, प्रोमो, ब्राडकास्ट, पॉब्लिसिटी, इसलामिक हेल्प लाइन, अकाउंट्स और गेस्ट रूम भी है. प्लैनिंग की स्टार्टिंग होती है, कॉन्फरेंस रूम से, ये चेर्मैन, जैद पटेल का कैबिन भी है. यहां प्रोग्रैमिंग की मीटिंग्स होती है, इसमें आई प्लस टीवी के तमाम जिम्हदारान के मश्वरे से, आने वाले वक्त के लिए प्रोग्रैम्स, डिसाइड और डिजाइन किये जाते हैं, अब शुरुआत होती है, एक बड़े जदो जहद की, छोटी टीम और सेलेक्ट किया जाता है, और फिर शूटिंग के लिए उनकी डेट फिक्स होती है, फिर काम स्टार्ट होता है, सेट डिजाइनिंग का और कारपेंटरिंग वक का, सेट को हकी की शकल देने का, और फिर पेंटिंग, शूटिंग की डेट से एक दिन पहले ही सेट रेडी हो जा नेक्स टेप है लाइटिंग का उस्मान खान आई प्लस टीवी के डी ओपी और कैमरा मैन है और ये है इनकी टीम जो लाइट, कैमरा, साउंड के साथ साथ आफिस के कई और चीजें भी संभालती है अंडर दा सुपर विजन आफ प्रडेक्शन मैनेजर खालिद खान इस वक्त आप मौजूद हैं स्टूडियो वन में यहाँ पर ओडियन्स प्रग्राम का भी इंतजाम है इसके साथ साथ एक और स्टूडियो है स्टूडियो टू जिसमें शॉर्ट क्लिप्स शूट की जाती है अलहम्दुलिल्ला शेख रजा उल्लाह अब्दुलकरीम मदनी साहब एक एहम बात अलहम्दुलिल्ला हिंदुस्तान के तकरीबन सौ से ज्यादा उल्माओं ने पुरान और हदीस की रोशनी में आई प्लस टीवी पर सैक्डू प्रोग्राम्स रिकॉर्ड किये हैं शेख रिड़ी है नियुक्तान के प्रोग्राम के मताबिक शूटिंग की जाती है यहां से बेश प्रिकॉर्डिंग की फुटेज सेक्यूर करने के लिए सेफ स्टोरिज रूम में पहुँचाई जाती है यहाँ पर वीडियो को तीन जगे पर सेव किया जाता है, हार्डिस, नैस, फिर एल्टियो में. इस डिपार्टमेंट में तीन शिफ्ट में काम होता है, इस वक्त पर मौझूद हैं शाहिद और नसीम. अलहम्दुलिल्ला, ये लोग भी मुख्तलिफ काम करते हैं. ये सेम टीम ब्राडकास्ट भी संभालती है. गाइडलाइन के मताबिक कौन सा प्रोग्राम कब चलाना है, इसका भी पूरा खयाल रखती है. साथ ही कौन सी फुटेज, कौन से एडिटर को एडिट के लिए देनी है, ये सब काम भी ये टीम ही करती है. अब यहां से वीडियो सेब करने के बाद एडिटर को सेंड की जाती है. ये है आई प्लस टीवी का एडिटिंग और ग्रैफिक डिपार्टमेंट, जिसके होडी हैं, इमरान शेख और ये है इनकी टीम. शुरुवात होती है एडिटिंग की, जिसका प्रोसेस काफी लंबा है. लाइन अप, शॉर्ट सौर्टिंग, फंबल एडिट, ओडियो क्लीनिंग, कलर करेक्शन, ग्रैफिक इंसर्ट, ये सब काम करने के बाद, एडिटर इसलामिक चेक के लिए वीडियो को फावर्ड करते हैं, ये हैं शेख हाशिम, जिनके अंडर में शेख अब्दुलबारी और शेख शाह फहद हैं, ये तीनों हर वीडियो में बया की गई आयतों और हदीसों का रेफरेंस देते हैं, और स ये हैं सुजाओदीन मीर, जो वीडियो के हर शॉट का प्रॉपर क्वालिटी चेक करते हैं, क्वालिटी चेक के बाद, ये वीडियो दुबारा एडिटर के पास पहुचती है, जो जरूरत के मताबिक उसमें करेक्शन करते हैं, अब वीडियो आती है डाइरिक्टर की किया जाता है हार्डिस्क, नैस और ल्टियो में, अब एक वीडियो तैशुदा वक्त पर सेटेलाइट और सोशल मीडिया के जरीए पूरी दुनिया में हक्ती दावत को आम करने के लिए नश्र की जाती है, अलहम्दुलिल्ला, अब आपको तसली हो गई होगी कि आप जो तावून दे रहे हैं आई प्लस टीवी को उसका इस्तेमाल कारे खैर में हो रहा है, ये आपके लिए सदका जारिया है, ये वीडियो चलती रहेंगी और आपको उसका अज्र मिलता रहेगा, इन्शाल्ला, इसलिए ज्यादा से ज्यादा आई प्लस टीवी को तावून करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जजाक अल्ला हुखेर। करें।